Assalamu alaikum, welcome back. मुझे भी मेरा ये घर है ना, welcome back बोल रहा है। जब घर को वापस आते हैं ना, काम बहुत होता है। पूरा तो कर लिया है मैंने, कुछ छोटे छोटे काम हैं वो आज ही या कल ही कर लूँ तो सही रहेगा, नहीं तो फिर उसका कुछ गुम हो जाएगा तो फिर ख़राब हो जाएगा। ये देखिए Yusuf के लिए मैंने लेस लाए थे। एक्चुअली लाइट ब्लू या वाइट लेस ढूंढ रही थी पर दोनों भी नहीं मिले, इसके जैसे थे वैसे ही मिल रहे थे। ये लेस बहुत ख़राब थे, खुल रहे थे। खुलने के बाद कैसा होता है, कोई दूसरा बच्चा पैर रख देगा ना तो गिर जाएंगे, इसलिए मैंने चेंज कर दिया है। चलिए आ गए किचन काउंटर पर। आम भी लाई थी, Yusuf को अचार बहुत पसंद है और ये अचार है ना, मैं गारंटी देती हूँ आपके बच्चों को और आपको भी बहुत पसंद आएगा। और इसमें काम भी बहुत कम है और साल भर भी टिकता है। और ये अचार नए आम होते हैं, देखिए ये इसे नए आम बोलते हैं, अंदर की कोई बंदे नहीं गई है। ये aam का भी achar डालेंगे ना आप, तब भी साल भर रहेगा ये अचार। चलिए आपको जैसे पीस चाहिए वैसे कट कर लें। मैंने आज थोड़े से बड़े-बड़े कट किए हैं और भरनी जो है वो पूरी सूखी है, पानी का एक बूंद भी नहीं होना चाहिए अचार को। उसी के साथ काउंटर भी पूरा साफ़ कर दिया। चलिए अचार के लिए जो इंग्रेडिएंट है ना वो प्रॉपर बताती हूँ। इतने आमों के लिए मैंने चार चम्मच भर के नमक डाला है और दूसरे दिन टेस्ट करके एक चम्मच भी डाला था। और डेढ़ चम्मच हल्दी पाउडर। अचारों में हल्दी पाउडर घर की कुटी हुई हो तो डालें, बहुत अच्छा होता है और हल्दी पाउडर में कंजूसी ना करें। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर दो चम्मच और तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर दो चम्मच भर की डाली है। टेस्ट करने के बाद आधा चम्मच और वापस डाला था मैंने। उसके बाद ये देखिए जस्ट इसको इसी तरह से मिक्स कर रही हूँ। एक्चुअली भुट्टी में मिक्स करके डब्बे में भरना चाहिए, पर मैं है ना दूसरे तीसरे बर्तन कहाँ भराऊँ, काम बहुत हो गया था, इसलिए मैं है ना शॉर्टकट यूज़ करती हूँ ताकि आप लोगों को भी काम कम हो और रेसिपी भी परफेक्ट आए। तीन से चार मुट्ठी चीनी डाली है और इसको ढक्कन लगाकर बस दस पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी और सुकून से बाहर से है ना लहसुन छील कर लाऊंगी, इसमें अचार में डालना है। आ, खड़े रहकर छीलूंगी तो पैर दर्द करेंगे, दो गड्ढे हैं ना तो पंद्रह बीस मिनट लग जाएंगे और वैसे तो दस ही मिनट लगते हैं। आराम से छीलूंगी ना, दूसरा कोई काम नहीं है। उसके बाद छील कर अंदर आ गई और ये देखिए तेल गरम रख रही हूँ इसमें। इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा भी डालेंगे तो भी चलेगा, कम डालें तब भी चलेगा, आ, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो जो खट्टा अचार होता है ना उसके ऊपर आने तक ही डालना है, बस आप इसमें का आधा भी डालें तो चलेगा। Yusuf को अचार में का तेल खाना बहुत पसंद है, इसलिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। लहसुन को पत्थर से कूट लिया, राई डाला, राई के चटकने के बाद ज़ीरा डाला, उसके बाद लहसुन डाला, गैस का फ्लेम बंद कर लिया, उसको अच्छे से फ्राई कर लिया और दो तीन चुटकी हींग भी डाला है। और इतना करने तक देखिए अचार में कितना पानी छूटा है। और कल तक तो है ना पूरी भरनी भर जाएगी, ये चीनी का भी पानी हो जाएगा और ये तेल भी ऊपर तक आएगा। पूरे फाक है ना जो आम के वो पूरे भीग जाएंगे। और अचार मैंने भर के रखा था, आप देख रहे हैं कितना अंदर गया है, मतलब पूरी भर की होगी ना तो वो सेवेंटी परसेंट ही भरनी भरेगी। ये देखिए इसको ऊपर नीचे अच्छे से कर लिया। नीचे एक पेपर रखकर किचन काउंटर पर रखेंगे और हर रोज़ इस तरह से हिलाएंगे उसको। चलिए आज kulfi Ki Baji चने दाल के साथ मटन डालकर बनाएंगे। kulfi Ki Baji, पालक की भाजी की मैं डंटल लेती, अच्छे से बारीक कट करके दो पानी से धो लेंगे। अगर आपके घर में नमक हल्दी लगाकर गलाया होगा मटन होगा ना, वो यूज़ करें। इस रेसिपी में उसका टेस्ट ज़्यादा आता है। मेरे पास नहीं था, मैंने कच्चा मटन ही यूज़ किया है। आप पहले भाजी और चना दाल गला लें, उसके बाद गला हुआ मटन डालकर थोड़ा सा पका लें। उसके बाद दो मुट्ठी चना दाल सुबह में ही भिगो ली थी, वो डाली, थोड़ा सा हरा धनिया, एक टमाटर, एक प्याज डाली। उसके बाद गैस ऑन गैस ऑन नहीं किया है <laughs> गैस पर रखी हूँ। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच तीखी लाल मिर्च पाउडर, नहीं जी डेढ़ चम्मच मैंने तीखी वाली डाली है। तीखा आप अपने हिसाब से करना, मेरी तीखी मिर्च है ना थोड़ी सी कम तीखी है। वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला। सारा होममेड है, पिछले वीडियोस में आपके साथ शेयर किया हुआ है। एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट और डेढ़ चम्मच नमक, एक गिलास भर के पानी। इसे चार सीटियाँ लगी हैं। उसके बाद एक चम्मच भर के तेल डाला है, गैस ऑन करके सीटियाँ ली हूँ। उसके बाद इधर Yusuf का टिफ़िन बना रही हूँ। एक उबला हुआ आलू ली हूँ। Yusuf को ये रेसिपी बहुत पसंद आ रही है तो इसलिए ज़्यादा बन रही है। दो चुटकी नमक, दो चुटकी हींग, एक चम्मच चिली फ्लेक्स। चाकू थोड़ी सी मंड हो गई है तो उसको धार लगा रही हूँ। ये अक्सर करती ही हूँ क्योंकि मेरा काम फास्ट करने का रहता है, मुझे मंड चीज़ों से काम करने को अच्छा नहीं लगता है। <laughs> हम हमारे इधर चाकू अगर उसकी धार कम हो जाए ना तो मंड बोलते हैं। और कोई बच्चा भी ज़िद करके बहुत सताने लगा तो उसको भी मंड बोलते हैं। आपके इधर क्या बोलते हैं? चलिए, डेढ़ चम्मच के एफ सी चिकन फ्राई करने का जो आटा बनाया है प्रीवियस वीडियोस में शेयर किया हुआ है, वो डाला और थोड़ा सा एक चम्मच, एक टीस्पून उतना पानी डालकर इसे मिक्स कर लिया है। आलू थोड़ा गीला होना वो भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, मेरा आलू थोड़ा ड्राई था इसलिए उतना पानी लगा है। हरा धनिया भी डाल दिया और चुटकी नमक इसलिए डाला है क्योंकि आटे में सारा मसाला है। उसकी टिकिया बनाकर साइड कर लिया और ये देखिए दाल का फाइनल लुक, माशाअल्लाह सुपर टेस्टी बनी थी। चलिए Yusuf के क्लास का टाइम हो रहा है, इसकी टिकिया सेक लेते हैं। और आकर घर पर लड़ाई कर रहा है, इतने से दिए थे तुमने टिकिया, सारे मेरे दोस्त ही खा लिए बोलकर। मैं बोली देखिए जी ये तवे में हैं तो इतने से हैं क्या, देखिए, और अच्छे खासे बड़े बड़े भी हैं, हाँ बहुत छोटे भी नहीं हैं। अब सभी लोग एक एक उठाएंगे तो उसको एक या दो ही बचेंगे ना। <laughs> फिर घर में भी खाऊंगा नहीं बोलता है और अच्छी अच्छी रेसिपी लेके जाऊंगा बोलता है। और ये टिफ़िन उसे बहुत पसंद आया है और बोल रहा है छोटा है अभी ज़रा बड़ा रहने का था बोलते। देखिए ये पूरे भर के डाले हैं मैंने इसमें और इधर साइड में पोहे भी डाले हैं क्योंकि उसे कार्ब खाने की बहुत ये है, अगर कार्ब नहीं खाया ना तो फिर वो उसका सर दर्द करने लगता है। उसके बाद जो बर्फ़ी थी ना एक यहीं खा लिया, फिर पहले ही दो ख़त्म कर दिया था क्योंकि मिठाई घर में कम आती है। और ये देखिए मैं ढक्कन उल्टा लगा रही हूँ, उसके बाद सीधा कर दिया। नया टिफ़िन होता है ना थोड़ा सा गड़बड़ हो ही जाती है। और सुबह से ये काम चालू है, सारी अलमारी सीधी कर रही हूँ। नागपुर में 26 और 29 रोज़े दोनों रोज़ों को है ना शब कदर की पूरी निशानियाँ थी। हेलो नहीं, अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहीं आतो नहीं आतो कर बोल का आग टपकी है।
अरे मैं तो बहुत जबरदस्ती कर रहे थे वहाँ पे, बोल रहे थे कि Eid का टाइम है, तू रोजे रहे वाला है तो चला जाए एक बार घर को, अच्छा Eid हो जाती है तेरी। फिर मुझे याद आया कि मैंने शेवियाँ भी खाने के रह गए थे लास्ट टाइम अच्छे वाले, मैं आ गया।
हाँ अच्छे वाले शेवैं खाते हैं क्या?
हम्म, तुम्हें अच्छे बनाते हैं शेवियाँ, मुझे तुम्हारे बहुत पसंद है। ड्राई फ्रूट्स एकदम ऐसे डाल डाल के, शेवा उसे डालने का, ड्राई फ्रूट्स मुझे डाल।
हाँ। <laughs>
<laughs>
ये दूध और ड्राई फ्रूट, मतलब दूध भी रेसिपी तो पहले भी अपलोड की है, अभी आगे भी करूँगी, वो पसंद करता है। और ये है ना थोड़ा सा दूध, थोड़ी सी ड्राई फ्रूट और खूब सारे सेवइयाँ पसंद करता है।
हाँ, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। अभी मैं है ना सोच रही हूँ Yusuf के बारे में हर महीना एक वीडियो अपलोड करने का, पूरा वीडियो Yusuf के लिए ही रहेगा कि वो हर महीना क्या करा है, कितनी पढ़ाई करा है, कितना सताया है, ताकि नीट के लिए कैसी तैयारी करना चाहे, जो भी करवाना चाहें उन बच्चों के लिए, माँ बाप के लिए भी आसानी हो जाए। करते हैं आगे हफ्ते में।
खुदा हाफिज।
नहीं, ये वीडियो चालू है। <laughs> देखिए कपड़े लाया है, बाप रे कॉलर, आज तो शामत है। और ये भी सब धोना है, ईद है ना, और उधर भी कपड़े धोने के लिए लगाई हूँ। और ये तीस रोज़े की जो ईद होती है ना, ये कंफर्म होती है। तो ये है ना, देखिए बादाम वगैरह भिगो दिए हैं, मतलब ये सारे कपड़े धोकर शाम तक पूरा काम कर लूँगी। और झाड़ू मार ली हूँ, पोछा करना है, वॉश मशीन वगैरह सब धोना है। मतलब आज इधर का काम नहीं है, समझ जाइए। थोड़ा सा Yusuf के लिए राइस है, उतने में काम चला लूँगी, बाकी क्लीनिंग ही है और तैयारी है ईद की। वैसे आप लोगों ने क्या क्या तैयारी कैसे कैसे की थी ज़रूर बताना। हाँ चलिए, मेरे बादाम, पिस्ता और अखरोट भी गए हैं। अब इनको अच्छे से थोड़ा सा धो लूँगी मसल के, क्योंकि उसके ऊपर भी डस्ट होती है, वो निकल जाने के बाद दूसरा पानी डालकर रखूँगी और एक एक छील कर एक एक साफ़ करके कट करके ला कर रखूँगी, क्योंकि तीनों एक साथ लेकर जाकर बैठूँगी ना, मैं अकेली ही करने वाली हूँ और कमर दर्द वगैरह हो जाएगा। आराम आराम से कर लूँगी। सवैयाँ वैसे मैं थोड़े ही बना रही हूँ, पर ड्राई फ्रूट ज़्यादा डाल रही हूँ। अभी तो आपने ज़हीन की कन्वर्सेशन सुने ना, तो हर साल का ऐसे ही होता है मेरा, ड्राई फ्रूट थोड़े से ज़्यादा ही होते हैं। बादाम का छिलका आराम से निकल जाता है, पिस्ता तो इस तरह से प्रेस कर देंगे ना तो छिलका हाथ में आता है और दो पीस पिस्ता बाहर निकल जाता है। अखरोट को थोड़ी परेशानी होती है, इस तरह से खींच खींच के निकालना पड़ता है। वैसे वाइट अखरोट का मैं कम ही निकालती हूँ, थोड़ा सा ब्लैक अच्छे ऑयल वाला जो लाते हैं ना, क्या बोलते हैं, ओरिजिनल है बोलकर जो दुकान वाले फंसा कर देते हैं, उन्हीं का निकालना पड़ता है। काला रहा तो सवैयाँ का कलर है ना थोड़ा सा चेंज हो जाता है। बादाम को काफ़ी सलीके से कट कर रही हूँ। तीस रोज़े होते हैं ना तो उस दिन काम सही होता है, उनतीस रोज़ों के टाइम में कैसा शाम में काम करना पड़ता है ना, तो थोड़ा सा हबड़ जबड़ काम हो जाता है। और ये देखिए काजू इतने कट कर लिए हैं, तरबूज के बीज और पंपकिन के बीज, अखरोट इस तरह से भिगो कर कट कर लिए हैं, बादाम कट कर लिए हैं, पिस्ता कट कर लिए हैं। और ये चारूली भून कर छिलका निकालते हैं, पर मैं नहीं निकालूंगी। खजूर को कैंची से छोटा छोटा कट कर लिया है। इतना एक छोटा निवाला बासमती चावल भिगोए हैं, उतना ही खसखस भी भिगो दूंगी। एक घंटे के बाद उसको फ्रिज में निकाल कर रख दूंगी, सुबह पीसना पड़ेगा। जो भी बर्तन में मैं बनाती हूँ ना, क्योंकि यहाँ बर्तन सब अलग अलग हो गए हैं, पूरा पानी उबाल कर फेंक कर दोबारा से साबुन से घस के लिया है। उसके बाद कढ़ाई में घी डाल रही हूँ। इस रेसिपी में आपकी जेब जितनी इजाज़त देती है उतने मेवे यूज़ कर लें, हर कोई करता ही है, कम ज़्यादा इसमें क्वांटिटी कुछ नहीं है।
कई लोग चीज़ें स्किप करते हैं, स्किप मत करिए, थोड़ा थोड़ा हर चीज़ डालिए, पर इसमें किशमिश ना डालें। किशमिश डालने से क्या होता है, दूसरे दिन सवैयाँ फूट जाती हैं, दूसरे दिन क्या कभी कभार शाम में ही फूट जाती हैं, इसलिए वो ना डालें। दस बारह इलायची ली है और उसके साथ तीन चार चम्मच चीनी डालकर पीस रही हूँ। देर तक पीसने से है ना, चीनी का जो ग्रीन पार्ट होता है ना, वो भी शक्कर के साथ बारीक हो जाता है, अलग-अलग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और मैंने घी में भिगोए हुए सारे मेवे पहले भून लिए, उसे थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। बहुत ध्यान से मीडियम फ्लेम पर रखकर क्रिस्पी होने तक भूनेंगे। उसके बाद मैं है ना ड्राई मतलब जो सूखे वाले ड्राई फ्रूट है ना वो डाले, उसको अच्छे से मिक्स कर लिया। खजूर अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अब इसको हल्के हाथ से सबका कलर एक जैसा होने तक भूनना है। उसके बाद ये देखिए चीनी और इलायची जो थी ना वो डाल रही हूँ। इसकी वजह से ये ड्राई फ्रूट है ना काफ़ी टेस्टी बनते हैं। और tiswan Roza है, ज़हीन की असर की नमाज़ चल रही है और इधर मेरी roza iftar की taiyari चल रही है। ये देखिए कीमा बनाया है, प्याज, प्याज पत्ती, हरी मिर्च डालकर, गरम मसाले ज़्यादा नहीं डाले हैं, सब चुटकी चुटकी। आज मैं है ना समोसों को इस तरह से फोल्ड कर रही हूँ, ज़्यादा तामझाम नहीं करूँगी, बड़े-बड़े इस तरह से बना लूँगी। कच्चा खोपरा डालकर सूखे चने बनाए हैं। आने वाले वीडियोस में इसकी रेसिपी शेयर करूँगी।
आ जाइए आप भी इफ्तार करने के लिए। आखिरी रोज़ा है ना? आखिरी नहीं, क्या बोलते हैं, आखिरी रोज़ा नहीं बोलते शायद ना, इस रमज़ान का लास्ट रोज़ा है ना। आ जाइए।
और अभी तो समर के व्लॉग आएंगे ना, तो ये लस्सी भी शेयर करूँगी। अभी फ़िलहाल ऐसे ही बना ली हूँ, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता था। अभी हमारी दुआएं ख़त्म होने तक पादरी साहब भी आ जाएंगे, इसीलिए उनका भी मैं पानी और जूस वगैरह लगा कर रखी हूँ। दुआएं मांग रहे हैं माँ बेटा मिलाकर। Yusuf तो क्लास को गया है। ये देखिए मैं दुआएं पढ़ाते पढ़ाते बीच का एक लफ्ज़ भूल गई, तो ज़हीन आगे से मुझे करेक्शन करा के वो मुझे पढ़ा रहा है, तो ऐसी हंसी आ गई। और मैंने अल्लाह से यही दुआ की, अल्लाह ऐसी खुशियाँ हर एक के घर में अता फ़रमा, क्योंकि अरबी की आयतें भूलना और बच्चे करेक्शन कराना, इसका मतलब आपको पता है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बच्चों को मैंने कुछ चीज़ें बहुत अच्छे से याद कराई हैं। चलिए इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, कल मिलते हैं Eid के व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।